हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम इंटेलिजेंस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। बहुत ही बेहतरीन ढंग से आपको मैं क्वेश्चन सेंड करूंगा और आप सभी आंसर बताते चलेंगे। इस तरीके से हम बहुत ही अच्छे से प्रैक्टिस कर लेंगे। आप सभी को पता है कि सैनिक स्कूल में टोटल 25 क्वेश्चन और RMS में 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं इंटेलिजेंस से, यानी कि वेटेज आप देखिए बहुत ज्यादा वेटेज होता है इंटेलिजेंस का। तो इंटेलिजेंस के क्वेश्चन जो लगातार पूछे जा रहे हैं, हर साल जिस तरीके क्वेश्चन आ रहे हैं बिल्कुल उसी तरीके क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेंगे ताकि इस साल भी उसी तरीके के क्वेश्चन आए और हमारे क्वेश्चन आसानी से बन जाए और हर तरीके के क्वेश्चन करेंगे, जीके से रिलेटेड, जीआई से रिलेटेड। आज हम जीआई से रिलेटेड क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे हैं, कभी कुछ दिनों के बाद हम जीके से रिलेटेड आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर देंगे, उसके बाद मैथ से रिलेटेड। तो इस तरीके से आपको सारी चीजें एक जगह पर मिल जाएंगी और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जिस तरीके क्वेश्चन लगातार आपके exam में पूछे जा रहे हैं। तो नियम तो आपको पता ही है, जैसे ही क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आए आपको पहला प्रयास करना है खुद सॉल्व करने का, है ना। बाकी बताने के लिए मैं हूं, सभी का सॉल्यूशन मैं बताऊंगा, लेकिन खुद प्रयास कीजिए। जैसे ही क्वेश्चन आए वीडियो को पॉज कीजिए और आंसर लिखिए अपना, आपके अनुसार आंसर क्या आ रहा है। नहीं समझ आ रहा है फिर मेरा सॉल्यूशन देखिए। और सभी को कमेंट बॉक्स में जितने भी क्वेश्चन मैं सॉल्व कराऊं सभी क्वेश्चन के आंसर जरूर देना है और समझना है कि किस तरीके से क्वेश्चन आ रहे हैं, किस तरीके से सॉल्व करें और उसी तरीके के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हुए आगे बढ़ना। स्टार्टिंग से लास्ट तक पूरा वीडियो देखना है ताकि आपके लिए वीडियो बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो और जिस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं उसको आप जान सके कि हम जिस चीज की तैयारी कर रहे हैं उसमें कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। सबसे पहले अगर आपको वही चीज पता चल गई तो फिर तो बिल्कुल मजा ही आ जाएगा। बिल्कुल जिस तरीके क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे हैं बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन आपके exam में भी आपको देखने को मिलेंगे। चलिए फिर पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है स्क्रीन पर? If we consider one first January 2000 as Friday, then which day was thirty one thirty first December 2000। यदि हम 1 जनवरी 2000 को, सन 2000 को शुक्रवार माने तो 31 दिसंबर 2000 को कौन सा दिन होगा? ठीक है, तो पहले तो हमको क्या फाइंड करना है कि लीप ईयर है या ऑर्डिनरी ईयर है। लीप ईयर के लिए क्या कंडीशन है कि अगर कोई ईयर 4 से डिवाइड हो जा रहा हो तो वो लीप ईयर है। लेकिन सेंचुरी ईयर के लिए कंडीशन है कि सेंचुरी ईयर हमेशा 100 से डिवाइड तो होगा ही, साथ में 400 से भी डिवाइड होना चाहिए। और ये जी हाँ बिल्कुल ये सेंचुरी ईयर है। तो देखिए ठीक है, ईयर कौन सा 2000 डिवाइडेड बाई 400 है, जी हाँ बिल्कुल डिवाइड है। तो क्या है ये लीप ईयर है, ये लीप ईयर है। और लीप ईयर का हम नियम जानते हैं कि लीप ईयर में जो पहला दिन होता है, ठीक है, लास्ट दिन वो नहीं होता, उसके बाद वाला दिन लास्ट दिन होता है। यानी कि 1 जनवरी को क्या था, फ्राइडे था, तो 31 दिसंबर यानी 31 दिसंबर को क्या होगा, शुक्रवार के बाद, फ्राइडे के बाद सैटरडे होगा, तो आंसर आ जाएगा सैटरडे। लेकिन अगर यही ऑर्डिनरी ईयर होता तो सिंपल सा नियम था कि जो डे फर्स्ट डे रहता है, जो 1 जनवरी को जो भी दिन रहता है वही 31 दिसंबर को भी वही दिन रहता है, 31 दिसंबर को भी वही दिन रहता है। लेकिन क्या हो गया, लीप ईयर में जो दिन पहला रहता है उसके बाद वाला दिन लास्ट दिन उस वो जो ईयर कंप्लीट हो रहा है उस तरीके से, है ना। तो देखिए पहला दिन यहाँ शुक्रवार था तो लास्ट दिन हो गया एक आगे सैटरडे। क्लियर? चलिए आगे नेक्स्ट है, if G is coded as 49 then how will K be coded, है ना। क्या है, यदि जी को हम किसी कूट भाषा में 49 लिखते हैं, उनचास लिखते हैं, तो के को कैसे लिखेंगे। अच्छा ये बताइए, जी की प्लेस वैल्यू आपको पता है, जी कौन से नंबर पे आता है जब हम एबीसीडी लिखते हैं तो इंग्लिश के अल्फाबेट सेवन नंबर पे। और आप बताइए 49 और सेवन में कोई रिलेशन दिख रहा है क्या? हाँ जी दिख तो रहा है। क्या कि 49 क्या है, सेवन का स्क्वायर है, सेवन का स्क्वायर का मतलब सेवन इंटू सेवन करने पे आ जाता है 49। तो हम सेम टू सेम इसमें भी करते हैं। के कौन से नंबर पे आता है, के आता है आई जे के इलेवन नंबर पे, के आता है इलेवन नंबर पे। तो सेम टू सेम हम करते हैं, इलेवन का स्क्वायर कर देते हैं। तो इलेवन का स्क्वायर करने पे कितना आएगा, eleven into eleven equal to one twenty one. देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है, वन ट्वेंटी वन आ गया आपका आंसर, है ना। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए if run equal to one eight two one one four and bin equal to two nine one four then bring equal to, मतलब ये देखिए कोई कोडिंग, कोई कोडिंग लिखी हुई, इसको हमको समझना है। अगर आपने इस कोड को डिकोड कर लिया ना फिर इसका आंसर आ जाएगा। तो सबसे जरूरी क्या है कि कोड को डिकोड करना। कैसे कोड को डिकोड करें, हम मेन लॉजिक जानते हैं, लॉजिक पता चल गया तो आंसर तो आना ही है हमारा, है ना। देखिए यहाँ पे आर है, रन, रन लिखा हुआ पहले आर है, तो आर कौन से नंबर पे आता है, आर की प्लेस वैल्यू होती है 18 होती है। अच्छा हाँ, तो आर की प्लेस वैल्यू 18, यू, यू आता है 21 नंबर पर, यू आता है 21 नंबर पे, हाँ तो यहाँ 21 है। एन इक्वल टू 14, मतलब कि प्लेस वैल्यू लिखा हुआ है, सिंपल सा कुछ भी नहीं है। तो सिंपल सा बिन, बी आता है 2 नंबर पे, ठीक है, आई आता है 9 नंबर पे और एन आता है 14 पे, सिंपल सा। अब ब्रिंग लिखना है, ठीक है, तो ब्रिंग अब तो सिंपल हो गया, हमको लॉजिक पता चल गया कि प्लेस वैल्यू लिखना, बी आता है सेकंड पे, आर आता है 18 पर, आई आता है 9 नंबर पे, एन आता है 14 पर और जी आता है 7 पे। ये जहां दिख जाए आपका आंसर आ चुका है 2, 18, 91 और 4 7। सिंपल सा ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, है ना। चलिए नेक्स्ट, अब देखिए क्या है, arrange the following in the logical order. इसको आपको नीचे दिए गए शब्दों को तार्किक अनुक्रम में दिमाग लगाना है कि कौन सी चीज पहले आएगी, कौन सी चीज बाद में आएगी, किस सीक्वेंस, और साथ में ऑप्शन पे भी देखना है कि ऑप्शन में पहले स्थान पे कौन सा आ रहा है। जैसे पहला ऑप्शन देखिए 4 है, कार आ गया, कार के बाद फिर ट्रेन है, ट्रेन के बाद फिर मोटरसाइकिल है। तो आपको देखिए ना यहाँ पे क्या क्या दिख रही है, मोटरसाइकिल है, साइकिल है, बस है, कार है, ट्रेन है। इसको सीक्वेंस में लगाते हैं। देखिए सबसे छोटा कौन सा होगा, साइकिल होगा। साइकिल से अपग्रेड होंगे तो मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल से अपग्रेड होंगे तो कार, कार से अपग्रेड होंगे तो बस, उससे बड़ी हो गई ना, फिर बस से ऊपर ट्रेन, है ना। ट्रेवलिंग के लिए पहले नंबर पे क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा 1, इसके बाद फिर आ जाएगा मोटरसाइकिल 2, इसके बाद आ जाएगी कार, इसके बाद क्या कार 3, इसके बाद फिर बस 4 और ये 5। मतलब कि सीक्वेंस आपका कुछ ऐसा होगा 2 इसके बाद फिर वन, इसके बाद फोर, इसके बाद थ्री, इसके बाद फाइव। ये देखिए कहां पे दिख रहा है ऐसा सीक्वेंस, ऐसा सीक्वेंस जहां भी दिखे सीधा आंसर लगाइए, two one four three five, option number D आपका आंसर है। कितना सिंपल है बताइए। अब बताइए यहाँ पे what will come in the place of question mark in the following series. ये सीरीज है, एक एक श्रृंखला है, इसमें क्या आएगा? अब देखिए हंड्रेड के बाद यहां लिखा हुआ है फिफ्टी, अब हंड्रेड के बाद फिफ्टी कैसे आ सकता है? कुछ तो लॉजिक लगा होगा, कुछ तो दिमाग लगा होगा अलग कि हंड्रेड के बाद यहां पे आ गया फिफ्टी, मतलब हम हंड्रेड को जब डिवाइडेड बाय टू करें तो आ जाता है फिफ्टी, है ना। हंड्रेड को हमने क्या किया, दो से भाग दिया, दो से भाग दिया तो आ गया पचास यानी फिफ्टी, फिफ्टी को फिर टू से डिवाइड करें तो आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। अब ट्वेंटी फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा, उसका हाफ करना है बस, twenty five divided by two equal to twelve point five, तो आंसर आ गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, कुछ अलग से नहीं आते, बस यही सब क्वेश्चन रिपीट होते हैं लगातार, बस डेटा चेंज होता है तो आप लॉजिक समझ जाएंगे तो बस आपका आंसर बिल्कुल आ जाएगा। सभी को चैट में रिप्लाई करके आंसर देना है ना, चैट में कमेंट कमेंट बॉक्स में सभी को आंसर लिखना है। Next, which of the following word can be formed from the letter of the word international. निम्नलिखित में से कौन सा शब्द इंटरनेशनल शब्द के अक्षरों से बनाया जा सकता है? अब इसमें जो जो लेटर यूज हुए होंगे उनका यूज करके कौन सा वर्ड बनाया जा सकता है। चलिए देखते हैं। ओरिएंटल, ओ आया है क्या यहाँ पे? आया है। आर आया है? आया है। आई आया है? आई बिल्कुल आया है। ई आया है? ई बिल्कुल आया है। एन, एन भी आया हुआ है। टी, टी भी आया हुआ है। ए, ए भी आया हुआ है। एल, एल भी आया हुआ है, मतलब ये बन सकता है, यही तो पूछा है। अब देखिए बाकी चेक कर लेते हैं ना, यहाँ जी आ गया, जी इसमें नहीं है, ये नहीं बन सकता। लॉटरी है, इसमें वाई आया है, वाई इसमें नहीं है, इसको काट दीजिए। यहां देखिए रोटेशनल आर आया, हाँ जी आ गया। ओ आया, हाँ जी आ गया। टी आया, हाँ जी आ गया। ए आया, हाँ जी आ गया, हाँ बिल्कुल आ गया। टी आया फिर से आ गया डबल। आई, आई देखिए यहाँ टी दो बार है ना, आई, इसका ओ, ओ तो केवल एक बार आया है। देखिए यहाँ पे ओ यहाँ पे है और यहाँ पे भी ओ है, लेकिन एक बार आया, जबकि इसमें दो बार आया, तो जितनी बार वहां पे आया होगा उतनी बार हमको उसको, उसको यूज कर सकते हैं, इसलिए ये भी आंसर गलत। हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर ए ओरिएंटल, है ना। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन दूसरों से भिन्न है? Which of the following is different from other. Odd man out का क्वेश्चन है, इसमें हमको क्या करना रहता है, पहले तो चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से एक अलग है, एक अलग है मतलब तीन तो सेम टू सेम होंगे, तीन जो होंगे सेम टू सेम होंगे, अलग अलग प्रकार से हो सकते हैं, दिखने में सेम टू सेम। अगर अगर हम फिगर की बात करें, फिगर ऑड मैन आउट होता तो दिखने में हो सकते हैं सेम, लॉजिक के हिसाब से सेम, ठीक है, इसके या फिर हो सकते हैं डेली लाइफ के यूज के हिसाब से सेम, या उसका आंसर सेम आ रहा हो, इस हिसाब से क्या चीजें सेम हो सकती है, एक अलग होगा। देखते हैं यहां क्या लॉजिक है। फरवरी, मार्च, मई, जनवरी। अब यहां लॉजिक लगाई क्या अलग है, तीन में क्या रिलेशन है, एक तो सबसे अलग है लेकिन बाकी तीन एक दूसरे से संबंधित होने चाहिए, रिलेटेड होने चाहिए ना। हाँ जी हो सकते हैं। मार्च में थर्टी वन डेज, मई में 31 डेज, जनवरी में 31 डेज, फरवरी में कितने दिन होते हैं? फरवरी में 28 या 29 दिन। जब नॉर्मल ईयर हो तो 28 दिन और अगर लीप ईयर हो तो 29 यानी कि 29 दिन। तो ये सबसे अलग है ना, बाकी में तो 31 डेज हमेशा होंगे, तो तीनों एक दूसरे से रिलेटेड है, जबकि एक हो गया अलग, तो ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर है। सबसे अलग बताना था, सबसे अलग हो गया ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट, अब इसमें देखिए ये एनालॉजी है, इसमें आपको पहला फोकस होना चाहिए फोर डॉट पर, हमको पहला फोकस होना चाहिए फोर डॉट पर, हम पहुंच गए वहां। अब इन दोनों में कौन सा रिलेशन है, देखिए क्या रिलेशन है, किस प्रकार एक दूसरे से संबंधित है, वही सेम टू सेम रिलेशन इन दोनों के मध्य स्टैब्लिश कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ए सी और यहां ई जी, तो ए से इसका पहला अक्षर और इसका पहला अक्षर देखिए, ए से ई तक जाने में हमको कितना समय लगा, चार। देखते हैं ना जैसे कैसा A B C D E, A आता है पहले नंबर पे और ई आता है पांचवें नंबर पे, तो हमने क्या किया, प्लस फोर किया, प्लस फोर करने पर हम ए से ई पहुंच गए। अब दोनों का सेकंड लेटर देखें, सी से जी तक जाना है, सी आता है थर्ड नंबर पे, जी आता है सेवन नंबर पे, फिर से प्लस चार किया, तो मतलब प्लस चार करने पे पहुंच जा रहे हैं। तो बस सिंपल सा, यहां आई है, आई पे प्लस चार करेंगे तो कितना आएगा, आई आता है नाइन नंबर पे, नाइन में हम प्लस फोर करें तो थर्टीन, थर्टीन नंबर पे क्या आता है, एम आता है, तो यहां हो जाएगा एम। ओके, अब के आता है इलेवन नंबर पे, के आता है इलेवन नंबर पे। अब इलेवन में अगर हम क्या ऐड करें, फोर ऐड करें, इलेवन में फोर ऐड करें तो कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, फिफ्टीन पे आता है ओ, तो एम ओ आपका आंसर हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल है, प्लस फोर प्लस फोर तो करना है, कोई भी दिक्कत नहीं, बिल्कुल सिंपल सा है, बिल्कुल। इससे सिंपल क्वेश्चन और क्या ही मिलेगा आपको बताइए, exam में नहीं मिलने वाला इससे सिंपल क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन आ जाए मतलब आपको बनाकर ही आना है, छोड़ना तो बिल्कुल नहीं है। ये हो गया ना, आई आई जे के, के कितने पे, इलेवन पे है, I nine पे है, तो नाइन प्लस फोर थर्टीन पे एम आ गया, के आता है इलेवन नंबर पे, है ना, आई जे के, आई आता है नाइन, जे टेन और के इलेवन, इलेवन प्लस फोर फिफ्टीन, फिफ्टीन पे आता है वो, तो एम ओ आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब ये अच्छा क्वेश्चन लग रहा है, बड़ा सा क्वेश्चन लग रहा है, क्वेश्चन तो सिंपल है, बस पढ़ना है पूरा क्वेश्चन। नेहा अपने घर के दक्षिण में 500 मीटर जाती है, दाएं मुड़ती है 200 मीटर जाती है, फिर उत्तर की ओर मुड़कर वह 500 मीटर जाती है। अब वो अपने घर से किस दिशा में है, देखिएगा इंग्लिश में, Neha goes 500 metre to the south of her house, turns right and goes 200 metres, that turning to the north she goes 500 metre, in which direction is she from her house. मतलब अपने घर से किस डायरेक्शन में है। तो देखिए जो जो बताया गया उसको फॉलो कीजिए। क्या बोला गया हमको पहले पता है ना, स्टैंडर्ड जो डायरेक्शन होता है, ये देखिए नॉर्थ, ये ऊपर उत्तर दिशा, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, उत्तर पूर्व दक्षिण पश्चिम। ये अब देखते हैं अपने घर से दक्षिण, मान के चलिए नेहा का घर है, ठीक है, नेहा का घर है, एन मतलब नेहा, नेहा का घर है। दक्षिण की ओर जाती है, नीचे की ओर, दक्षिण ये देखिए है ना, दक्षिण साउथ की ओर आती कितना? 500 मीटर। चलिए इसको 500 मीटर हम साउथ की ओर ले आए। अब दाएँ मुड़ती है, अब नीचे की ओर आ रही है, अब दाएँ मुड़ती है यानी राइट टर्न लेती है। राइट टर्न का मतलब क्या है? 90 डिग्री क्लॉकवाइज, ठीक है। जब हम देखिए ऐसा देख रहे हैं तो अगर वो उत्तर की ओर जाती तो राइट इधर होता, नॉर्थ की ओर जाती तो राइट इधर होता, लेकिन वो जा रही क्या साउथ की ओर, तो राइट किधर होगा? इधर होगा, ठीक है। तो राइट की ओर जाएगी। चलिए ये देखिए 90 डिग्री क्लॉकवाइज हुआ ना, क्लॉक घड़ी ऐसे ही तो घूमती है क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ठीक है। तो अब मुड़ती है, देखिए दाएँ ओर मुड़ गई और 200 मीटर जाती है। चलिए 200 मीटर इसको हमने चला दिया। अब फिर क्या करती है? उत्तर की ओर। उत्तर कहाँ है? नॉर्थ कहाँ है? ऊपर की ओर। तो फिर ऊपर की ओर जाती है और कितने? 500 मीटर जाती है। अच्छा 500 मीटर। इसका घर कहाँ था? यहाँ पे, ठीक है। नेहा का घर आपको कहाँ मिल गया? यहाँ। अब वो पूछा क्या जा रहा है, वो अपने घर से किस दिशा में है, तो उसकी डायरेक्शन बताना घर से। तो देखिए घर उसका ये है, घर से कहाँ है? यहाँ है, यहाँ पे है ना, ये ये घर से यहाँ पर है, मतलब घर से मतलब समझिए इस पॉइंट से इधर है, इस पॉइंट से इधर है, कहने का मतलब ये वेस्ट यानी पश्चिम में। अपने घर से किस डायरेक्शन में हो? पश्चिम में। देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है, पश्चिम में है यानी वेस्ट में। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है। अब देखिए क्या है, two position over dice are shown below, identified the number at the bottom when is top is three. एक पासे की दो स्थितियाँ दर्शाई गई हैं, इसके ऊपरी फलक पर तीन हो तो निचले फलक पर क्या आएगा, मतलब बताना है अपोजिट विपरीत फेस पर क्या आएगा। जब ऐसी कंडीशन हो, दो डाइस में कंपैरिजन करना हो, याद रखिए आपको मैं नए नए प्रकार के क्वेश्चन बताता रहूँगा जब आपके स्क्रीन पर सामने आएँगे क्वेश्चन, है ना। अभी इसके हिसाब से बताते हैं। देखिए दो डाइस आपको दिख रहे हैं, है ना। यहाँ पे देखिए कौन कौन से डिजिट है कॉमन दिख रहे हैं, वन टू फाइव यहाँ है, यहाँ वन फाइव थ्री है, मतलब इसमें भी वन फाइव है, यहाँ वन और फाइव है और यहाँ भी वन और फाइव है, मतलब वन और फाइव क्या है, कॉमन है। जब दो डाइस हमको दिए हैं और दो डिजिट उसमें कॉमन आ जाए, लेकिन जो कॉमन आएँगे वो सेम प्लेस पे नहीं होना चाहिए, याद रखिए सेम प्लेस पे नहीं। देखिए वन और फाइव यहाँ है तो यहाँ वन और फाइव इस साइड है, ऐसा नहीं हो कि वन यहाँ है तो फाइव यहाँ है, तो वो डाइस पॉसिबल नहीं होगा, ओके। तो यहाँ देखिए वन और फाइव है तो यहाँ वन और फाइव हो गया, तो दो कॉमन है, तो जो तीसरा वाला होगा वन फाइव कॉमन हो गया, जो तीसरा जो बच गया यहाँ टू बच गया, यहाँ थ्री बच गया, एक दूसरे के अपोजिट हो जाएँगे, तो टू किसके अपोजिट हो जाएगा, किसके, थ्री के, या फिर थ्री किसके अपोजिट हो जाएगा, टू के अपोजिट। अब क्या पूछा गया, देखिए इसके ऊपरी फलक पर तीन हो तो निचली पे, मतलब अपोजिट ही पूछा जा रहा है। तो देखिए ऊपरी फलक पर तीन है, मान के चलिए तीन ऐसा ऊपर आ गया तो उसके अपोजिट कौन सा आ जाएगा, दो ही आएगा, दो और तीन एक दूसरे के अपोजिट है, तो दो आंसर आ जाएगा, दो आ गया आंसर, टू आ गया आंसर, ऑप्शन नंबर डी। कितना सिंपल है। नए नए क्वेश्चन आपको डाइस से रिलेटेड लेकर आते रहूँगा, ताकि ये होगा ना कि जिस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं उसको हम सॉल्व करेंगे, उस अप्रोच को समझेंगे और नए नए तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करके सब कुछ कॉन्सेप्ट को समझ लेंगे। तो सभी को जितने भी क्वेश्चन मैंने दिए खुद से ट्राई करना आपको तो मैं बता चुका हूं, और कमेंट बॉक्स में सभी बच्चों को आंसर जरूर लिखना है। ओके, यहां तक हो गया हमारा कंप्लीट।
ये देखिए बच्चे जिन्होंने नवोदय विद्यालय और सैनिक स्कूल में नाम रोशन किया है देश का, है ना, अपने माता पिता का, आगे चलकर ये देश के बड़े अधिकारी बनेंगे। आप सभी को भी मेहनत करनी है और नवोदय विद्यालय और सैनिक स्कूल में admission लेना है, ठीक है। लास्ट ईयर हमने नवोदय विद्यालय और सैनिक स्कूल फील्ड में देश में नंबर वन result दिया था और आप सभी से भी उम्मीद है इस बार और अच्छा result लेकर आएंगे। आप लाइव बैच और रिकॉर्डेड बैच के माध्यम से द्रोण स्कूल से जुड़कर बच्चों की तैयारी कर सकते हैं। Navodaya Vidyalaya, Sainik school, RMS की। नवोदय विद्यालय की तैयारी के लिए नवोदय लाइव बैच है। अगर आप RMS और सैनिक स्कूल की तैयारी कराना चाहते हैं तो तेजस बैच में जुड़कर बहुत ही बेहतरीन ढंग से बच्चों की तैयारी करा सकते हैं। केवल आप मैथ्स सिक्स लेवल पे जितने entrance exam हो रहे हैं उसकी मैथ्स की प्रिपरेशन करा जाते हैं, बिल्कुल maths special batch, daily live classes होती है फाइव टू सेवन, इसमें बाकी चीजें भी प्रोवाइड की जा रही है, P Y Q, model paper, mock test, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा, कंप्लीट पैकेज है मैथ्स की पूरी कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए। अगर आप नवोदय विद्यालय 2025 की तैयारी रिकॉर्डेड बैच से करना चाहते हैं तो नवोदय अल्फा बैच है। सैनिक स्कूल 2025 की तैयारी आप रिकॉर्डेड बैच से चाहते हैं तो हमारे पास सैनिक अल्फा बैच है, है ना। लाइव बैच के बारे में मैंने बता दिया पहले ही। अभी रिकॉर्डेड बैच, अगर आप रिकॉर्डेड बैच से तैयारी करना चाहते हैं, और जो लाइव क्लासेस होगी उसमें बच्चे लाइव क्लास में चैट के माध्यम से अपने डाउट पूछ सकते हैं। लाइव क्लास में मान के चलिए बच्चा ज्वाइन नहीं कर पाए तो उसकी रिकॉर्डिंग उसको मिल जाएगी, है ना। मतलब कंप्लीट पैकेज है, समझिए। अगर आप तीनों की तैयारी, नवोदय विद्यालय, सैनिक स्कूल, RMS, तीनों की तैयारी करना चाहते हैं रिकॉर्डेड बैच से, तो हमारा अर्जुन बैच है। अब मन में सवाल आता है इनरोल कैसे करना है, तो प्ले स्टोर पे जाइए, द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल कीजिए, किसी नंबर से लॉगिन कीजिए, इतने सारे कोर्सेज दिख जाएंगे। किसी एक कोर्स पे क्लिक किया, जैसे मैंने तेजस बैच पे क्लिक किया, नीचे I am interested का ऑप्शन आएगा, इसमें जैसे ही मैं क्लिक करूंगा, ठीक है, पेमेंट की लिंक आपके जिस नंबर से लॉगिन किया उस व्हाट्सएप पर या फिर नॉर्मल एसएमएस में आ जाएगी, यहां से कंप्लीट प्रोसेस करके आप इनरोल कर सकते हैं। साथ में द्रोण स्कूल के यूट्यूब चैनल को आप सभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक जरूर कर लें, तो जितने भी exam से रिलेटेड इंफॉर्मेशन हो, exam से रिलेटेड IMP क्वेश्चंस हो, ठीक है, किस तरीके से आपको पढ़ाई करनी हो, मॉडल पेपर, मॉक टेस्ट, जितने भी आपको पढ़ाई से रिलेटेड जितने भी मटेरियल, सब कुछ द्रोण स्कूल के यूट्यूब चैनल पर सबसे पहले प्रोवाइड किए जाते हैं। बच्चे इस तरीके से अच्छे से पढ़ते हैं, समझते हैं और exam में बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। साथ में नोटिफिकेशन वगैरह, जो इन्फॉर्मेशन वगैरह आती है वो सब द्रोण स्कूल के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर सबसे पहले शेयर की जाती है। तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, या आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे जाकर माई द्रोण स्कूल सर्च करके टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं। अगर आपको बैच में इनरोल करने में कोई दिक्कत आ रही, कोई जानकारी चाहिए, तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर six two six zero three double eight three six one पर कॉल करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, है ना। सभी बच्चों के लिए एक जरूरी कि जितने भी क्वेश्चन मैंने दिए उसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर देना है और पहला प्रयास खुद से करना है। नहीं समझ आए तब देखना है कि किस तरीके से सर ने बताया। अगर आप खुद से सॉल्व करेंगे, अब देखिएगा सर, अगर आपको ऐसा हुआ ना कि टोटल आपने दस क्वेश्चन बनाए खुद से और दस के दस सही हो गए, मैंने बनाए, तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा और आप बहुत अच्छे से और मेहनत करके बाकी क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। बस ये क्वेश्चन सॉल्व करें मतलब इसी तरीके क्वेश्चन आपके exam में भी दिख जाएंगे। तो प्रैक्टिस जब अच्छे से रहेगी तो exam में तो अच्छा परफॉर्म करेंगे ही, ठीक है। सभी को मेहनत करना है। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।